जादूई गोल्डर लिपिस्ट्रिक का जादू काली गंज नाम के एक गाउं में जमुना अपनी सास और दो बेटियां चंचल और सुनीता के साथ रहती थी सुनीता सत्रा बरस की थी पड़न्तों चंचल की उम्र अभी कम थी वो केवल आठ साल की थी जमुना की सास बिमार हालत में खाट पर पड़ी रहती थी चंचल के जन के दो साल बाद ही जमुना के पती के मृत्यू हो गई थी जमुना अपना घर चलाने के लिए जंगल में लकणिया काटने का काम करती थी जमुना और उसकी बड़ी बीटी सुनीता मिलकर कड़ी महनत किया करते थे लेकिन फिर भी उन लोगों की गरीबी दूर नहीं हो रही थी जमुना अपनी सास की खूप सेवा किया करती थी एक बार की बात है जमुना की सास अंतिम सास ले रही थी अपने अंतिम समय में वो अपनी बहु और अपनी पोतियों को अपने पास बुलाती है और कहती है जमुना बहू, तुने मेरी बहुत सेवा की है हमेशा मुझे अपनी मा के तरह माना है मेरे पास तुझे देने के लिए तो कोई जमेन जायदाद नहीं है सिवाई इस गोल्डन लिपिस्टिक के ये तुम रख लो मैं अपचादा समय की महमान नहीं हूँ बेटी आप ऐसे क्यों बोल रही हो सासु मा मैंने आपकी सेवा किसी लालत से नहीं की है मैं तो दिल से आपको अपनी मा समझती हूँ जाना तुम मुझे पढ़ेगा बेटी तुम इस गोल्डन लिपिस्टिक को रख लो तुम जब भी इस लिपिस्टिक का इस्तेमाल करोगी तो सब्धानी से करना ऐसा क्यों सासु मा बेटी मुझे ये जादुई गोल्डन लिपिस्टिक एक साधो भाबा ने दिया था उन्होंने कहा था कि जब भी मैं किसी बे सहारा इंसान की मदद करूंगी तो ये लिपिस्टिक अपना चमतकार दिखाएगी लेकिन मैं कभी भी किसी बे सहारा की मदद कर ही नहीं पाई परन्तो तुम ये जादुई गोल्डन लिपिस्टिक अपने पास रख लो जब तुम किसी की मदद करोगी तब ये तुम्हें अपना चमतकार दिखाएगी इतना कहती ही जमुना की सास चल बसी जमुना ने जादूी गुर्ण लिपिस्टी को अपनी सास का आशिरवाद समझ कर अपनी अलमारी में रख दिया हमेशा की तरह वो अपनी पुरानी मेकप की चीजों का इस्तेमाल करने लगी उसे लिप्शिक की कभी जरूरत ही नहीं पड़ी इसी तरह कुछ महिने बीद गए और बरसात का मोसम आ गया हल्की फुलकी बरसात में तो जमुना जंगल से लकडियां काट कर ले आती थी कुछ भी नहीं बचा जमुना परिशान होकर अपनी बड़ी बेटी सुनीता से बोली अब तो मुझे जंगल में लकडियां काटने जाना ही पड़ेगा क्योंकि अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमारे खाने के लाले पड़ जाएंगे वो तो आप सही कह रही हो मा लेकिन इस मुस्लाधान बारिश और आंधी तुफान में आप जंगल तक कैसे चापाओगी और अगर आप जंगल चली भी गई तो उन भीगी लकडियों का हम क्या करेंगी उसका तो कोई खरीदार भी नहीं मिलेगा ये बात तो तुम्हारी बिल्कुल सही है बेटी लेकिन भूग भी तो बहुत लगी है हम दोनों तो भूखे रह लेंगे लेकिन चंचल अभी छोटी है ही भगवान ये हमारे कैसे दिन आ गए हैं हम सब कब से भूखे हैं तब ही जमुना के मन में एक खयाल आता है सुनीता मुझे एक विचार आया है क्योंना मैं नदी जाकर मचलियां पकड़ लाओ और उन्हें बाजार में बेच दूँ क्योंकि इतनी बारिश में तो पानी का जलस तर भी काफी उपर आ गया होगा मचलियां भी आसानी से जाल में फस जाएंगी अगर बिग गई तो ठीक है वरना पका कर खा लेंगी जमुना बिना देरी कि ये अपनी पडोसन भूमिका से मचलि पकड़ने वाला जाल मांगती है और नदी की ओर चली जाती है जैसी ही वो नदी में जाल डालती है काफी सारी मचलियां एक साथ जाल में फरचाती है बिना देरी कि ये जमुना मचलियां लेकर बाजार की ओर निकल पड़ती है जाते जाते रास्ते में उसे एक बूड़ी और दिखती है जो बारिश में ठंड से ठिटू रही थी जम्रा उसके पार चाती है और पूछती है कौन हो तुम अमा और इस तरह यहाँ पर क्यों बैठी हो मैं पास वाले गाउ में रहती हूँ बेटी मेरे घर में मेरा बिमार पती है घर में खाने के लिए कुछ नहीं था इसलिए खाने की तलाश में निकली थी अगर तुम मुझे ये मचलियां दे दोगी तो मैं अपने पती को कुछ खिला पाऊंगी लेकिन अमा ये मचलियां तो मैं बाजार में बेचने के लिए जा रही हूँ मेरे घर में खुद आपके घर जैसा ही हाल है मान जाओ बेटी दे दो मुझे ये मचलियां क्योंकि अगर मैं आज घर कुछ खाने के लिए लेकर नहीं गई तो मेरे पती की मृत्यू हो जाएगी आपके घर में कोई कमाने वाला नहीं है क्या मा तुम्हारा बेटा या फिर कोई बेटी नहीं बेटी, सिरफ मैं और मेरे पती ही है एक बेटी थी, लेकिन कुछ चाल पहले उसके एक्सिनेंट में मौत हो गई अब मेरा सहारा मेरे बिमार पती ही है अगर उन्हें कुछ हो गया, तो मैं भी जी कर क्या करूंगी फिर तो मैं भी अपनी जान दे दूंगी अगर तुम्हें मेरी बातों पर भरोसा नहीं हो रहा है तो मेरे घर चल कर देख लो नहीं नहीं अम्मा, ऐसी बात नहीं है मैं आपके घर जाकर क्या करूंगी ये लीजिए, ये मचलियां आप ही रख लीजिए इतना कहकर जमुना उस बूड़ी औरत को सारी मचलियां दे देती है और खुद घर लोटते वक्त पेड़ से कुछ फल तोड़ कर ले जाती है और घर आकर अपनी बेटी को देते हुए बोलती है बेटी, आज भी मुझे खाने के लिए कुछ नहीं मिला इसलिए मैं ये कुछ फल तोड़ कर ले आई हूँ कोई बात नहीं मा, लाओ, ये फल ही दे दो भूगे रहने से अच्छा है, कुछ तो खाएंगे उसके बार सुनीता उन फलों को ले जाकर काटने लगती है जमुना वहीं पर सर पकड़ कर बैट जाती है और सोचने लगती है अगर ऐसा ही चलता रहा, तो मेरे परिवार की भूग के कारण मृत्यों हो जाएगी नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दे सकती, मुझे कुछ तो सोचना होगा तबी जमुना को अपने सासुमा की कही जादू लिपिस्टिक वाली बात याद आती है वो अपने कमरे में जाकर अलमारी से जादू गुर्डन लिपिस्टिक निकाल लेती है और जादू लिपिस्टिक से कहती है मेरी सासु मा ने तुम्हें मुझे देते वक्त कहा था कि अगर हम किसी की मदद करेंगे तो तुम हमारी मदद करोगी आज हम बहुत मुसीबत में हैं भगवान के लिए हमारी मदद करो आज हमें तुम्हारी बहुत जरूरत है प्लीज हमारी मदद करो तभी जादू लिपिस्टिक में से आवाज आती है मैं तुम्हारी मदद करने के लिए ही हूँ जमना तुम्हें मुझसे जो मांगना है तुम मांग सकती हो मैं तुम्हारी सारी जरूरतों को पूरा कर दूँगी जादू लिपिस्टि को बोलता देख जमुना हैरान हो जाती है और तुरंट अपनी दोनों बेटियों को बुलाती है सुनीता चंचल जल्डी धराओ देखो ये लिपिस्टिक हमसे बाते कर रही है जमुना की आवाज सुन उसकी दोनों बेटिया वहाँ भागी भागी आती है फिर सुनीता कहती है क्या कह रही हो आप मा? क्या सच में ये लिपिस्टिक बोलती है? हाँ बेटी और इसने कहा है कि हम इससे जो भी मांगेंगे ये हमें देगी मा फिर हम कुछ मांगर देखती है उसके बाद जमुना कहती है जादुई लिपिस्टिक हमें खाने के लिए अच्छा अच्छा पकवान दे दो जमुना के इतना कहती ही वहाँ बहुत सारे पकवान आ जाते है ये सब देख तीनों मा बेटी बहुत खुश होती है चंचल कहती है अरे वा मा ये सबी पकवान तो बहुती ज़ाद स्वादिस्ट है ये गूर्ड लिपिस्टिक तो सच में जादू ही है उस दिन उन्होंने स्वादिस्ट खाना भर पेट खाया उसके बाद तो उन लोगों के अच्छे दिन आ गए उन्हें जब भी कुछ जरूरत पढ़ती तो वो जादू लिपिस्टिक से कहकर उसे पूरा कर लेते उनके घर से तरह तरह के पकवानों के खुश्बू आते देख उनकी पडोसन भूमिका अपने पती से कहती है जी ये जमुना के घर से तरह तरह के पकवानों की खुश्बू आती रहती है इनके पास इतने पैसे कप से आ गई तो ये लोग पकवान खाने लगी तुम सही कह रही हो भागयवान खुश्बू तो सच में बहुत अच्छी आती है हमें पता लगाना चाहिए आखिर माजरा क्या है उसके बाद वो दोनों पती पतनी चुपके से जमुना के घर पर नज़र रखने लगती है और उनको जमुना के जाओदी गूर्ड लिपिस्टी का राच पता चल जाता है उसके बाद भूमिका और उसका पती जाओदी गूर्ड लिपिस्टी को चुराने का विचार करते हैं आपने घर जाओदी गूर्ड लिपिस्टी क लगाकर भूमिका जट से उसका इस्तेमाल करने की सोचती है और जल्दी से उससे कहती है जाती गुर्डन लिपिस्टिक हमारा पूरा घर सोने और चान्दी का बना दो तबी वो गुर्डन लिपिस्टिक एकदम से काली होने लगती है और थोड़ी देर में वो बहुत तेज फट जाती है जिसे उन दोनों को बहुत चोट आजाती है लिपिस्टिक टूट कर जमीन पर पड़ी हुई थी आवाज सुनकर जमुना और सुनीता भागे भागे उनके घर पर आते हैं तो जमीन पर पड़े हुए अपने जादी गूर्डन लिपिस्टिक के टुकडों को देखकर सारा माजरा समझ जाते हैं फिर जैसे ही सुनीता उन लिपिस्टिक के टुकडों को उठाती है तो वो पहले की तरह जुड़कर चमतकारी गूर्डन लिपिस्टिक बन जाती है भूमिका को अब सब कुछ समझ आ गया था वो जमुना से माफी मांगते हुए कहती है मुझे माफ कर दो बेहन हम दोनोंने मिलकर लालच की भावन से तुम्हारी जाओदी गूर्डन लिपिस्टिक चुरा ली थी और उसकी सजा हमें मिल गई उसके बाद जमुना और सुनीता अपनी जावदी गूर्डन लिपिस्टिक लेकर अपने घर आ जाती है और उस जावदी गूर्डन लिपिस्टिक से अपनी सारी जरूरतों को पूरा करने लगते हैं इस प्रकार जादे गुर्णे लिपिस्टी की वज़े से उनका जीवन बदल जाता है और वो खुशी खुशी रहने लगते हैं